Jammu Kashmir में property tax जो कि फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2023 से इंप्लीमेंट किया जाने वाला है, जिसके चलते Jammu Kashmir की जनता के मन में बहुत से सवाल हैं और उन्हीं सवालों के जवाब आज हम आप तक पहुंचाएंगे कि property tax आखिरकार क्यों Jammu Kashmir में लाया जा रहा है और आपको सहयोग उसमें क्यों देना है। तो इसी पे बातचीत करने के लिए principal secretary power development mister Rajesh Prasad IAS हमारे साथ मौजूद हैं। तो सर, आज के कार्यक्रम में सबसे पहले आपका स्वागत करते हैं।
Thank you very much.
तो सर, सबसे पहला सवाल जो कि जनता की ही तरफ से आ रहा है, वही हम आपसे पूछना चाहेंगे, property tax क्या है और Jammu Kashmir की जनता पे क्यों लगाया जा रहा है?
देख लीजिए, जो Jammu Kashmir में 78 अर्बन लोकल बॉडीज़ है, दो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है Jammu और श्रीनगर में, उनका जो म्युनिसिपल सर्विसेज देने के लिए उनको जैसे सैनिटेशन की सर्विसेज है, पार्क्स एंड गार्डन्स को इम्प्रूव करना है, रोड को इम्प्रूव करना है, जैसे और भी अन्य म्युनिसिपल सर्विसेज देने के लिए उनको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, उनको रेवेन्यू की ज़रूरत है। आज का दिन देखेंगे अब 2021-22 में हमारे जो सारे Jammu एंड Kashmir के अर्बन लोकल बॉडीज़ के जो सैलरी और ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर 21-22 में 650 करोड़ रुपए रहे और करंट फाइनेंशियल ईयर में 2022-23 में 850 करोड़ के आसपास है। अगर हम आमदनी देखेंगे, सारे हमारे लोकल बॉडीज़ के आमदनी 21-22 में 115 करोड़ रहे और इस साल में तकरीबन 120 या 25 करोड़ तक पहुंच जाएंगे। अगर हम देखने से यहाँ बहुत बड़ा रेवेन्यू का गैप है। हम तो हमें अगर अच्छे सर्विस लोगों को देने के लिए म्युनिसिपल फाइनेंसेस को स्ट्रेंथन करना सबसे ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि ये property tax एकमात्र सोर्स है जो सबसे ज़्यादा म्युनिसिपल लोकल बॉडीज़ को सोर्स, सोर्स ऑफ इनकम है। हम सारे हिंदुस्तान के अर्बन लोकल बॉडीज़ देखें या हम ग्लोबल प्रैक्टिसेस भी देखें, property tax एक सबसे बड़ा मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू है। उसके साथ भी अन्य टैक्स रेवेन्यूज भी हैं, मगर उसमें इतना ज़्यादा रेवेन्यू नहीं आता है। तो उस वजह से अगर हमारे म्युनिसिपल सर्विसेज को हमें स्ट्रेंथन करना है, म्युनिसिपल अर्बन जो अर्बन लोकल बॉडीज़ को हमें स्ट्रेंथन करना है, उनको ऑटोनॉमस, फाइनेंशियली ऑटोनॉमस करना और पावर्स को डेवोल्यूशन करना है, उनको एक स्ट्रॉन्ग अर्बन लोकल बॉडीज़ बना के फंक्शनल और करना है, तो हमें उनकी फाइनेंसेस को भी स्ट्रेंथन करना है। उसके द्वारा अगर हमें अच्छे म्युनिसिपल सर्विसेज को लोगों को उपलब्ध करना, करने के लिए फाइनेंसेस की ज़रूरत है। सरकारी ग्रांट्स तो है, मगर सरकारी ग्रांट पूरा जो घाटा है उसको पूरा नहीं कर पाएंगे। तो उसको नज़र में रखते हुए यहाँ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन को, म्युनिसिपल कॉरपोरेशंस और म्युनिसिपल बॉडीज़ को फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग, इंडिपेंडेंट और ऑपरेशनली एफिशिएंट एंड इफेक्टिव करने के लिए property tax को हमने नोटिफाई किया है। ये हमने ध्यान में रख के किया है कि ये पहली बार लग रहा है क्योंकि ये मॉडरेट हो, उसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस और लोअर मिडिल क्लास इसमें एक्सक्लूड हो और उनके ऊपर हमने कोई टैक्स नहीं लगा है। सो यही मकसद था कि हमने property tax लागू करके बेहतर सुविधा देने के लिए हमने किया है।
तो सर, property tax के स्ट्रक्चर की भी हम ज़रूर बात करना चाहेंगे। क्या कुछ स्ट्रक्चर आपकी तरफ से प्रिपेयर किया गया जो आम जनता तक कहीं ना कहीं पूरे प्रॉपर तरीके से उनकी समझ में ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि ऐसे मिथ्स फैलते हैं, बहुत सी लोगों में भी बड़ी मिसकंसेप्शन हो जाती है कि ना जाने क्या चीज़ होगी, इसमें किस तरीके से बनाया होगा, इसलिए प्रॉपर तरीके के स्ट्रक्चर की ज़रूर बात करना चाहेंगे।
या सबसे पहले कि ऐसा मिसकंसेप्शन की, गलतफहमी की कोई ज़रूरत नहीं है और ऐसा कोई गुंजाइश नहीं है। हमने सबसे पहले हमने ध्यान रखा है कि यहाँ के जो बिलो पॉवर्टी लाइन के लोग हैं, जो शहरी इलाके में रहते हैं, उसके साथ ही जो मिडिल क्लास लोग हैं, उसका हमने ध्यान रखा है। मैं बताना चाहता हूँ कि एक हज़ार स्क्वायर फीट का जो मकान कहीं भी जो अर्बन एरियाज में हो, चाहे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इलाके में हो, कमेटी में या काउंसिल में हो, उनका ऊपर कोई भी property tax नहीं लगाया जाएगा। संपूर्ण तरीके से property tax से मुक्त हैं हज़ार स्क्वायर फीट तक के मकान मालिक। मगर जिनका जो रिहायशी मकान डेढ़ हज़ार स्क्वायर फीट तक है, उनको हमने 25 परसेंट की रिबेट देके बहुत ही अफोर्डेबल, बहुत ही कम रेट तय किए जो उनसे ज़्यादा उनको बाहर ना पड़े। मैं आपको पढ़ के इसको मैं समझाना चाहता हूँ। जो हज़ार स्क्वायर फीट तक का मकान है, चाहे किसी भी अर्बन इलाके में, कॉरपोरेशन में इलाके में हो, उनको बिल्कुल ही उसमें टैक्स से बाहर है। जो जिनका मकान 1500 स्क्वायर फीट तक है, उनके लिए म्युनिसिपल कमेटी का इलाके में मात्र में 50 से 300 रुपये सालाना देना पड़ेगा। जो जिनका मकान म्युनिसिपल काउंसिल इलाके में है, उनको मात्र 75 से 600 रुपये तक देना पड़ेगा। और जिनका मकान म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इलाके में आता है, जिनको मात्र 100 से 1150 रुपये देना पड़ेगा। जो जिनका मकान 2000 स्क्वायर फीट तक है, जिनको म्युनिसिपल कमेटी इलाके में 100 से 400 रुपये देना पड़ेगा सालाना। जो काउंसिल इलाके में आते हैं, डेढ़ सौ से बारह सौ रुपये सालाना देना पड़ेगा। और जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इलाके में आते हैं, उनको 225 से ढाई हज़ार तक सालाना देना पड़ेगा। मैं यहाँ जिक्र करना चाहता हूँ कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट के, जो छोटे दुकानें हैं, चाहे कहीं भी हमारे जो अर्बन इलाके में स्थित हो, सौ स्क्वायर फीट तक के जो छोटे दुकानें हैं, जो म्युनिसिपल कमेटी इलाके में स्थित है, उनके मात्र 20 से 100 रुपये सालाना देना पड़ेगा। जो म्युनिसिपल काउंसिल इलाके में है, उनके मात्र 30 से 200 रुपये सालाना देना पड़ेगा। जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इलाके में, उनको सिर्फ 50 से 600 रुपये देना पड़ेगा। जो जिनकी शॉप 200 स्क्वायर फीट तक है, जिन्हें म्युनिसिपल कमेटी इलाके में 75 से 300 रुपये, म्युनिसिपल काउंसिल इलाके में 100 से 600 रुपये, कॉरपोरेशन इलाके में 150 से 1800 रुपये सालाना देना पड़ेगा। ये टैक्स हमने ध्यान में रख के ऐसा तय किया कि क्योंकि जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं, मिडिल क्लास लोग हैं, उनको ऊपर कोई भार न लगे। जो अफोर्डेबल जो अफोर्डेबिलिटी फैक्टर है उसमें हमने ध्यान में रख के ये टैक्स स्ट्रक्चर को हमने तय किया है। उसके साथ ही जो मकान अगर पुराना है, 20 साल से ज़्यादा पुराना है, और जो इलाका जो है जहां प्रॉपर्टी की वैल्यू कम है उसको भी हमने ध्यान रख के वो भी हमने, क्योंकि अलग-अलग प्रॉपर्टी का जो इलाके में जो प्रॉपर्टी की स्टैम्प ड्यूटी की रेट है उसको हमने बेस माना है। जहां प्रॉपर्टी कीमत कम है वहां property tax कम लगेगा, जहां मकान की उम्र 20 साल से ज़्यादा है वहां कम लगेगा, जहां यूज रेसिडेंशियल के लिए होगा वहां कम लगेगा, जहां कमर्शियल या इंस्टीट्यूशनल या इंडस्ट्री पर्पस के वहां ग्रेडेड वे में ज़्यादा लगेगा, और जहां एरिया 2000 या 3000, 4000, 5000 जैसे बड़े-बड़े मकान हैं, बड़े इंडस्ट्रीज हैं, बड़े कमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, मॉल्स हैं, उनके लिए हमें ग्रेडेड वे में ज़्यादा property tax उनके लगाए हैं। मगर फिर भी हम देखेंगे हमारा property tax, J&K का property tax हिंदुस्तान का property tax में सबसे कम में एक है। हमने ये ध्यान में रख के इसको तय किया है। हमारा मकसद यही है कि जो म्युनिसिपल फाइनेंसेस में हमारा गैप है, क्यों ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर इतना ज़्यादा है, आमदनी इतनी कम है, जैसे मैंने पहले कहा, उस गैप को मीटअप करने के लिए, उसको स्ट्रेंथन करने के लिए और जो हमारी जो म्युनिसिपल सेवाएं हैं उसको अच्छे तरीके से लोगों को पहुंचाने के लिए हमने ये property tax को लगा के एक, एक अच्छी कोशिश, एक अच्छी दिशा में म्युनिसिपैलिटीज़ को स्ट्रेंथन करने की एक अच्छी कदम, अच्छा कदम उठाया है।
तो सर, property tax की जो बात हो रही है तो कहीं ना कहीं property tax में इस प्रोसेस को पूरे फॉलो करने के लिए क्या कुछ तैयारियां की गई हैं? क्योंकि टैक्स पे करना है तो उससे पहले नामांकन तो भरना ही पड़ेगा, कहीं ना कहीं बहुत सी फॉर्मेलिटीज़ होंगी जिनके लिए आम जनता को तैयारी रखनी पड़ेगी। उसके लिए क्या कुछ लोगों को तैयारी पहले से रखनी होगी, जो प्रोसेस आपकी तरफ से कहीं ना कहीं निर्धारित की जाएगी?
देख लीजिए, हम एक, एक IT बेस्ड सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट ऑलरेडी चल रहा है। इसको हम सारे जो Kashmir, Jammu Kashmir के सारे अर्बन लोकल बॉडीज़ में हम ऑनलाइन IT system लागू करेंगे, जिसके द्वारा पहले प्रॉपर्टी को रजिस्टर करना पड़ेगा, सारा डिटेल्स को उसमें फिलअप करके, फॉर्मेट के द्वारा फिलअप करके एक रजिस्ट्रेशन नंबर लेना पड़ेगा। उसके बाद property tax को पेमेंट करने के लिए ऑनलाइन पेमेंट सिस्टम हम रखेंगे और उसके बाद रिटर्न फाइलिंग और उसमें जो भी जो कार्रवाई होगी property tax की, सारा सिस्टम हम ऑनलाइन के जरिए करेंगे और सारा सुविधा उसमें सारा फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, उसके आंसर और उसके वीडियो और जो उसके द्वारा हम आईईसी कैंपेन भी करेंगे, लोगों का, हमारे सरकारी लोगों का ट्रेनिंग भी करेंगे और स्टेक होल्डर्स के लिए, टैक्स पेयर्स के लिए अगर कोई इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है उसका हम हेल्प का हेल्प डेस्क भी खोलेंगे।
और कैंपेन भी उसके बारे में हम लोग लागू करेंगे।
तो सर, कहीं ना कहीं property tax Jammu Kashmir में कहीं ना कहीं लोग पहली बार इसे फेस कर रहे हैं, क्योंकि रेसिडेंट्स को लेके तो कभी आ, हम लोगों ने कभी property tax दिया नहीं आज तक, तो इसीलिए लोगों में हल्की सी अवेयरनेस नहीं है इन चीज़ों को लेके। तो उनकी अवेयरनेस के लिए आपकी तरफ से क्या कुछ आने वाले समय में स्टेप उठाए जाएंगे ताकि उनके मन में कोई भी सवाल आते हैं या किसी भी चीज़ को लेकर उनमें कन्फ्यूजन पैदा होती है तो वो उसे दूर कर सके?
हम बिल्कुल इसको कैंपेन मोड में इसको आईईसी कैंपेन करेंगे, लोगों को पैम्पलेट्स के द्वारा और प्रेस नोट के द्वारा और बुकलेट के द्वारा कैसे कैलकुलेट करना, ये सारा हम ऑनलाइन सारा उसको हम लोग डेवलप करके हम होस्ट करेंगे। उसके साथ ही हम प्रिंट मीडिया के द्वारा भी उसको हम पब्लिश करेंगे और पैम्पलेट्स और अन्य जो मटेरियल्स भी हम करेंगे, वर्कशॉप्स करेंगे। उसके साथ ही और स्टेक होल्डर्स के लिए अगर ज़रूरत पड़ने से हम लोग ट्रेनिंग सेशन, कैंपेन, जो अवेयरनेस कैंपेन है वो हम लोग जहाँ जहाँ ज़रूरत है वहाँ हम करेंगे।
तो जैसे कि आपने सुना, ये पूरी प्रोसेस थी, property tax क्या है, क्यों इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं और आपको किस तरीके से पूरे प्रोसीजर को फॉलो करना है, तमाम जानकारी आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से आप तक पहुंचाने का कार्य किया है। इसके बाद भी अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई शंका है, कोई डाउट आते हैं, कोई आपको मिसगाइड कर देता है, तो उसके लिए भी आने वाले समय में कुछ कैंपेन लगाए जाएंगे, अवेयरनेस प्रोग्राम्स भी करवाए जाएंगे, जिसके चलते आपके तमाम डाउट्स को दूर भी किया जाएगा। और ये टैक्स क्यों लिया जा रहा है, क्योंकि आप ही को बेहतर सुविधाएं देने के लिए जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स पहले भी दिए देते थे आप लोग, और उसी में थोड़ी सी बढ़ोतरी कर दी गई है कि आप लोगों को फिर से property tax के रूप में सरकार को टैक्स देना होगा और बदले में आप ही को सुविधाएं दी जाएंगी। तो सर, जाते जाते Jammu Kashmir की जनता को कोई मैसेज आप कन्वे करना चाहेंगे?
Jammu Kashmir जनता से मैं विनती करना चाहता हूँ, जो सरकार property tax के द्वारा पैसा कलेक्ट करेगी और उस पैसे को हम सही रूप से, सही ढंग से जनता की सेवा में यूज़ करेंगे और उन्हीं की सेवा अच्छे तरीके से लागू करेंगे और उन्हीं का इंटरेस्ट में ये म्युनिसिपल बॉडीज़ को फाइनेंशियली स्ट्रेंथन करने से उन्हीं को और बेहतर और, और ज़्यादा सेवा देने में उपयोग आएगा। उन्हीं का लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट में ये कदम है। ये कदम उठाने से हमारे और म्युनिसिपल बॉडी का फाइनेंशियल हेल्थ को स्ट्रेंथन करने से म्युनिसिपल फंक्शंस बढ़ जाएंगे और ज़्यादा कैपिटल एक्सपेंडिचर भी होगा और ज़्यादा अच्छी सुविधा मिल जाएंगे। यही मैं लोगों को आश्वस्त करना चाहता हूँ।
तो ये हमारे साथ है मिस्टर Rajesh Prasad IAS, जिन्होंने कहीं ना कहीं पूर्ण रूप से इस पे जो एक पर्दा पड़ा हुआ था, जो मिसकंसेप्शन फैल रहे थे सोसाइटी में, उन्हें दूर करने का प्रयास किया है और आगे और ज़्यादा इन प्रयासों को बढ़ाया जाएगा। आप ही से जुड़े हुए सरकार की तरफ से और क्या अहम फैसले लिए जाएंगे वो भी हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे और जो जनता की समस्याएं चल रही हैं उन्हें उजागर करने का भी लगातार प्रयास कर।